नमस्कार दोस्तों, डिफेंस में एक बहुत बड़ा डेवलपमेंट हुआ है। पहली बार भारत सरकार ने इतना बड़ा order indigenously developed BVR missile के लिए दिया है, बियॉन्ड विजुअल रेंज मिसाइल के लिए। air to air missile की हम बात कर रहे हैं जिसका नाम है अस्त्रा MK1। ये आप देख पाओगे, defence ministry signs 2971 crore deal for indigenous Astra beyond visual range missiles. इसको डिटेल से समझेंगे कि एग्जैक्टली ये पूरा कॉन्ट्रैक्ट है क्या, ये जो मिसाइल की हम बात कर रहे हैं इसको कब डेवलप किया गया, किसने किया, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा, अगर आप किसी भी exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं, कॉम्पिटेटिव exam, चाहे UPSC, judiciary, banking, state PCS, आप सभी के कोर्सेज हमारे study iq ऐप पर जाइए या फिर वेबसाइट पर जा सकते हैं। वहां पर आपको सभी कुछ इसके बारे में मिल जाएगा, Static से लेकर Prelims से लेकर जो इसके सैंपल वीडियोस हैं, आप इसको टेस्ट करिए और फिर डिसाइड करिए। और यहां पर कोड इस्तेमाल करना मत भूलिएगा अंकित 40, क्योंकि इससे आपको जो डायरेक्टली डिस्काउंट है 40% का वो मिलेगा। साथ ही साथ अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली अभी हो क्या रहा है। देखिए, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने कल ही that is thirty first of May को यहां पर एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है हैदराबाद बेस्ड पब्लिक सेक्टर के साथ, जिसका नाम है BDL, that is Bharat Dynamics Limited. और ये कॉन्ट्रैक्ट क्या है? कॉन्ट्रैक्ट ये है कि सरकार जो है 2971 करोड़ का यहां पर पेमेंट करेगी, उसके बदले जो बीडीएल है वो Astra MK1 mark 1 जो मिसाइल है वो सप्लाई करेगा भारत सरकार को, मतलब कि इंडियन एयरफोर्स के लिए और इंडियन नेवी में इसका इस्तेमाल किया जाएगा। मैं अभी आपको बताऊंगा कौन-कौन से फाइटर जेट्स में ये वाला जो अस्त्रा MK1 है वो आपका डिप्लॉय होगा। लेकिन ध्यान रखिएगा, ये जो अस्त्रा MK1 है it is beyond visual range air to air missile. अब air to air missile का मतलब ये हुआ कि हवा में आप इसको फायर कर रहे हो। अब हवा में फायर करोगे तो डेफिनेट सी बात है ना, आप किसी ना किसी ऐसी चीज से फायर करोगे जो कि ऑलरेडी एयर में है। तो जो फाइटर जेट्स हैं उसके अंदर इसको डिप्लॉय किया जाता है। जैसे कि ये सुखोई आप देख पा रहे होगे, इसमें ब्रह्मोस मिसाइल भी यहां पर डिप्लॉय किया जाता है। वैसे ही जो अस्त्रा MK1 है वो यहां पर फिट कर दिया जाएगा और ये बेसिकली अटैक करेगा किसी दूसरे एयरबॉर्न एसेट पे, मतलब कि कोई हवा में कोई दूसरा फाइटर जेट है उसको अटैक करना है, उसको अटैक करने में बहुत ज्यादा आसानी आएगी। जैसे कि आपको याद होगा कि जब पाकिस्तान की तरफ से भी बालाकोट स्ट्राइक हुआ था, उसके बाद पाकिस्तान की तरफ से भी भारत में, आ, में जो फाइटर जेट्स को भेजा गया था, तो उनको डिस्ट्रॉय करने में ये जो अस्त्रा मार्क 1 है वो काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। तो ये तो एयर टू एयर की हम बात कर लिए। जहां तक बियॉन्ड विजुअल रेंज BVR की बात होती है, इसका सिंपल अर्थ ये हुआ कि एयर टू एयर यहां पर कॉम्बैट में जो बियॉन्ड विजुअल, मतलब कि आपके विजुअल से जो बाहर है, मतलब 20 नॉटिकल माइल्स दूर की जो कैपेबिलिटी होती है, करीब 37 किलोमीटर आप कह सकते हो, वहां तक अगर, अगर ये आपका मिसाइल स्ट्राइक करता है तो उसको बियॉन्ड विजुअल रेंज कहते हैं। तो ये बियॉन्ड विजुअल रेंज भी है और ये आपका air to air missile भी है। ये आपको यहाँ पर ध्यान रखने की आवश्यकता है। अगर हम इस मिसाइल के बारे में बात करें तो इसको पूरी तरह से डिजाइन और डेवलप किया गया है हमारे देश की जो एजेंसी है डीआरडीओ उनके द्वारा, और यहाँ पर ये अलग अलग फाइटर जेट्स में डिप्लॉय किया जा सकता है, जैसे सुखोई थर्टी एम के आई हो गया, तेजस हो गया जो हमारे देश के अंदर बना है, मिग ट्वेंटी नाइन के हो गया जो नेवी इसका इस्तेमाल करती है, वहां पर इसका डिप्लॉयमेंट किया जा सकता है। देखिए इस पूरे प्रोजेक्ट की, अस्त्रा प्रोजेक्ट की शुरुआत हुई थी इन दी अर्ली 2000 से ही, और यहां पर एक डिफाइंड पैरामीटर दिया गया था और फ्यूचर में कितने वेरिएंट्स आएंगे, किस तरह के आएंगे, वहीं से ये चीजें डिसाइड हो गई थी। फाइनली 2017 में जाकर जो MK1 वर्जन है इसका डेवलपमेंट फेज वो कंप्लीट हुआ और कई बार इसको सुखोई थर्टी एम के आई में टेस्ट किया जा चुका है। 2017 से कई बार टेस्ट किया जा चुका है और फाइनली इसका प्रोडक्शन जो है अब वो स्टार्ट हो रहा है बीडीएल के द्वारा। ध्यान रखिएगा इसको डिजाइन डेवलप किया है डीआरडीओ ने, लेकिन कमर्शियल बेसिस पर इसका जो प्रोडक्शन है वो बीडीएल हैदराबाद बेस्ड जो कंपनी है भारत डायनामिक्स लिमिटेड उनके द्वारा किया जा रहा है। जहां तक इसके रेंज की बात है तो ये पहला जो MK1 की हम बात कर रहे हैं इसका रेंज 110 किलोमीटर है। जो आगे चलकर नया वेरिएंट आएगा MK2 उसका रेंज 150 किलोमीटर होगा। फिर उसके आगे भी MK3 बनाने की प्लानिंग है, उसका डिसाइड नहीं हुआ है कितना रेंज होगा, बट डेफिनेटली 200 किलोमीटर से ज्यादा होगा। इसके अलावा यहां पर एक और छोटा जो अस्त्रा मिसाइल है, एक और वर्जन वो भी शायद निकाला जा सकता है जिसका रेंज 110 किलोमीटर से भी कम होगा, ऐसा बताया जा रहा है। जहां तक इस पूरे कॉन्ट्रैक्ट की बात है तो देखिए आपको पता है कि सरकार कोशिश कर रही है कि जो इंडिजिनियसली डेवलप्ड मिसाइल सिस्टम है, जो डिफेंस सिस्टम है, उसको ज्यादा से ज्यादा यूज किया जाए। और इसी के तहत आपको पता है कि एक कैटेगरी है जिसका नाम है बाई इंडियन आईडीडीएम। आईडीडीएम का मतलब यह हुआ indigenously designed developed and manufactured. इसके अंदर क्या होता है, जितना भी कॉन्ट्रैक्ट का कॉस्ट होता है, जैसे कि इसके अंदर 2900 समथिंग मतलब 3000 करोड़ का मान लो कॉस्ट है, तो इसका जो आधा पैसा है, आधा कॉस्ट जो है 50%, वो इंडिजिनियसली जो इक्विपमेंट होते हैं, जो कंटेंट है, जो आयरन हो गया, जो इसमें इस्तेमाल किया जाता है रॉ मटेरियल, वो बनाने में यूज किया गया होगा। मतलब कि इसका पूरा, इसका जो आधा पैसा है वो आपका कंटेंट जो है इंडिजिनियसली होना चाहिए, देश के अंदर ही इसका बना हुआ होना चाहिए। और इसीलिए इसी के तहत जो है भारत सरकार ने ये ऑर्डर प्लेस किया है। जहां तक मिनिस्ट्री की बात है, उन्होंने कहा है कि अभी तक हमारे देश के अंदर ऐसा कोई सिस्टम नहीं था, इस तरह का जो कैपेबल मिसाइल है वो हम बाहर से मंगाते थे, अभी तक हमारे पास ये नहीं था। अब क्या हुआ है कि जो डीआरडीओ ने इसको इसको डेवलप किया, उसने अपनी टेक्नोलॉजी को बीडीएल को ट्रांसफर कर दिया है और बीडीएल में ऑलरेडी इसका जो प्रोडक्शन है वो स्टार्ट हो चुका है। और इसकी वजह से बताया जा रहा है कि अगले 25 वर्षों तक जो एयर एरोस्पेस टेक्नोलॉजी है उसमें एमएसएमई का काफी ज्यादा अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है, वो काफी फ्लरिश कर सकते हैं। तो आगे चलकर क्या होगा, इसमें बहुत सारी ऐसी चीजें चाहिए होंगी जो एमएसएमई इसका प्रोडक्शन कर सकती हैं। इसके अलावा यहां पर यह भी बोला जा रहा है कि आत्मनिर्भर भारत के स्पिरिट को भी ये एम्बॉडीज करता है और यहां पर देश के अंदर जो सेल्फ रिलायंस है डिफेंस को लेकर वो काफी इंपॉर्टेंट है। स्पेशली रशिया यूक्रेन वॉर में आपने देखा होगा कि रशिया जो है हो सकता है कि यहाँ पर हमें प्रोवाइड ना कर सके वो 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 डिफेंस सिस्टम, क्योंकि ऑलरेडी उसका रिसोर्सेज यूक्रेन की तरफ ट्रांसफर था। तो हमारे लिए सेल्फ डिपेंडेंस होना काफ़ी ज़्यादा जरूरी था। इसके अलावा ये भी बताया गया है कि इस पूरे अस्त्रा सिस्टम को बनाने में 50 से ज़्यादा प्राइवेट और पब्लिक इंडस्ट्रीज इसमें शामिल थे, जिसके अंदर एचएएल और इंडियन एयरफोर्स भी जो है शामिल था। देखिए इसका सिग्निफिकेंस क्या है, इस पूरे मिसाइल सिस्टम के बारे में हमने समझ लिया। सिग्निफिकेंस ये है कि यहां पर इसको जो डेवलप किया गया ना वो स्पेसिफिकली इंडियन एयरफोर्स के रिक्वायरमेंट के हिसाब से किया गया है। जो भी इंडियन एयरफोर्स ने बोला था हमें इस इस चीज़ की रिक्वायरमेंट है, उसके हिसाब से इसको डेवलप किया गया। और फाइनली हम जो फॉरेन सोर्सेज से मंगाते थे उससे जो डिपेंडेंसी थी वो अब कम हो जाएगी। इसके अलावा जैसा मैंने आपको बताया कि जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये होता है इसके अंदर कि आप दूर रहकर, जैसे कि मान लो बालाकोट स्ट्राइक किया तो हमें पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में जाना पड़ा था, राइट। तो वहां पर ना जाकर अगर हम अपने बॉर्डर पर ही अगर इधर से ही अगर फायर कर सकते हैं तो फायर कर पाएंगे और हमारा जो फाइटर जेट है वो सेफ रहेगा और हमें किसी भी प्रकार के बॉर्डर भी क्रॉस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो इसलिए ये जो इस तरह का सिस्टम होता है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा इकोनॉमिकली और टेक्नोलॉजिकली भी अगर आप देखोगे तो इंपोर्टेड इंपोर्टेड जो मिसाइल से जो पहले मंगाते थे इंपोर्ट करके, उससे कहीं ज्यादा सुपीरियर ये वाला अस्त्रा सिस्टम बताया जाता है। और इसका स्पेशली स्पीड अगर आप देखिए तो साउंड के फोर टाइम्स ज्यादा आपको इसका स्पीड देखने को मिलेगा and it can reach a maximum altitude. मतलब कि अगर मान लो फाइटर जेट है, यहां से इसने फायर किया तो ये जो मिसाइल है वो ऊपर भी जा सकता है और ट्वेंटी, ट्वेंटी किलोमीटर और ज्यादा एल्टीट्यूड पर जा सकता है, वहां से भी फायर हो सकता है। तो ये काफी फ्लेक्सिबल मिसाइल है जो कि काफी सुपीरियरिटी देगा हमारे इंडियन एयरफोर्स को। और इसके अंदर बताया गया है कि अभी के लिए सुखोई थर्टी एम के आई में इसको डिप्लॉय किया जाएगा, आज आगे चलकर जो एल सी ए तेजस है उसमें भी इसको डिप्लॉय कर सकेंगे। और यही नहीं, जो हमारी इंडियन नेवी है जो कि एयरक्राफ्ट कैरियर इस्तेमाल करती है, आई एन एस विक्रमादित्य आपने सुना होगा, तो उसमें भी जो एयरक्राफ्ट हैं, फाइटर जेट हैं मिग 29 के, उसमें भी इसको डिप्लॉय किया जाएगा। तो डेफिनेटली एक बहुत बड़ा बूस्ट आप कह सकते हो हमारे डिफेंस के पर्पस के लिए। आई होप कि अस्त्रा mk1 के बारे में आपको सब कुछ जानने को मिल गया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हो हमारे देश में रॉकेट इंजन जो कि पावर्ड किया जाएगा बाय लिक्विड प्रोपेलेंट, इस तरह का इंजन बनाने के लिए सरकार ने एक प्रोजेक्ट को इनिशिएट किया था। आपको बताना है इस प्रोजेक्ट का नाम क्या है। आपको पता है कि जो लिक्विड प्रोपेलेंट होते हैं वो अगर रॉकेट इंजन में इसका इस्तेमाल किया जाए तो वो काफी लंबी दूरी तय कर सकते हैं, कैपेबिलिटी बढ़ जाती है। तो इसके लिए कौन सा प्रोजेक्ट स्टार्ट किया था सरकार ने, ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज है वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया, किसी भी exam की आप तैयारी कर रहे हो, यूज this code Ankit forty, इससे आपको डायरेक्टली डिस्काउंट मिलेगा। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.